किसी गाँव में दुर्जन नाम का एक किसान रहता था। वह बहुत ही अभिमानी और बिगड़ैल था। किसी से सीधे मुँह बात भी नहीं करता था। यथा नाम तथा गुण का वह साकार नमूना था। गाँव के बड़े बूढ़ों का वह कभी आदर सम्मान नहीं करता था। इससे गाँव के लोग उसे अहंकारी मानकर उससे दूर रहने लगे। उसी गाँव में सुबोध नामक एक किसान आकर बस गया। वह बहुत सीधा और सरल व्यक्ति था। सभी से नम्रता से बोलता, प्रेम का व्यवहार करता। गाँव के लोगों की सहायता करने के लिए वह हर समय तैयार रहता। गाँव के लोग और विशेषकर किसान सभी उसका आदर करते थे और अपने कामों में उससे सलाह लिया करते थे। गाँव के लोगों ने सुबोध को आरंभ में ही समझा दिया था कि दुर्जन से ज़्यादा मेलजोल न बढ़ाए, उससे दूर ही रहे, वह बहुत झगड़ालू है। तब उनकी बात सुनकर सुबोध ने हंसकर कहा था, <laughs> मुझसे उलझकर अगर दुर्जन ने कभी झगड़ा किया तो मैं उसे मार ही डालूँगा। उसकी बात पर उसी के साथ गाँव वाले भी हंस पड़े थे। वे अच्छी तरह जानते थे कि सुबोध इतना नेक और दयालु है कि किसी को मारने की बात तो दूर, वह किसी के लिए अपने मुँह से अपशब्द तक नहीं निकाल सकता। लेकिन यह बात किसी ने नमक मिर्च लगाकर दुर्जन से कह दी। सुनकर वह क्रोध से तमतमा उठा। उसी दिन से वह सुबोध को अपना दुश्मन समझने लगा। एक दिन सुबोध से झगड़ा करने के इरादे से उसने सुबोध के खेत में अपने बैल छोड़ दिए। बैलों ने बहुत सा खेत चढ़ लिया, किंतु सुबोध ने उन्हें चुपचाप खेत से हाँक दिया। इसकी शिकायत उसने न दुर्जन से की और न ही किसी और से इसकी चर्चा की। पर दुर्जन तो झगड़ा करना चाहता था, वह भला कहाँ मानने वाला था। उसने सुबोध के खेत में जाने वाली पानी की नाली तोड़ दी। पानी खेत की फ़सलों में न पहुंचकर बाहर बहने लगा। सुबोध ने यह देखा तो चुपचाप नाली बाँध दी। पहले की तरह इस बार भी उसने न तो दुर्जन से इस बारे में कुछ कहा और न किसी से कोई चर्चा की। इसी प्रकार दुर्जन किसी न किसी तरह सुबोध को बराबर हानि पहुंचाता रहा, परंतु सुबोध ने एक बार भी उसे लड़ने का कोई मौका नहीं दिया। आमों के मौसम में सुबोध ने गाँव में सभी के यहाँ आम भिजवाए, लेकिन दुर्जन ने आम लेने से इनकार कर दिया। वर्षा ऋतु आ गई। दुर्जन एक गाड़ी अनाज भरकर दूसरे गाँव से आ रहा था। रास्ते में एक नाले के कीचड़ में उसकी गाड़ी धंस गई। दुर्जन की गाड़ी के बैल दुबले और कमज़ोर थे। वे गाड़ी को खींचकर कीचड़ में से नहीं निकाल सके।
जब गाँव में इस बात की खबर पहुँची तो सब बड़े खुश हुए और बोले, दुर्जन बड़ा दुष्ट है, उसे रात भर नाले में ही पड़े रहने दो। लेकिन जब सुबोध को यह खबर मिली तो वह गंभीर हो गया। उसने अपने तंदुरुस्त और बलवान बैल पकड़े और फ़ौरन नाले की ओर चल पड़ा। लोगों ने सुबोध का इरादा भांप लिया और उसे रोकते हुए कहा, सुबोध, दुर्जन ने तुम्हें बहुत नुकसान पहुँचाया है। तुम भी तो कहते थे कि यदि वह मुझसे लड़ेगा तो मैं उसे मार ही डालूँगा, और आज तुम खुद उसकी सहायता करने जा रहे हो। हम्म मैंने बिल्कुल ठीक कहा था। मैं आज उसे मार डालने ही तो जा रहा हूँ, सुबोध ने मुस्कुरा कर कहा। तुम कल सवेरे उसे देखना तो। जब दुर्जन ने सुबोध को बैल लेकर अपनी ओर आते हुए देखा तो दूर से ही चिल्लाकर बोला, तुम अपने बैल लेकर लौट जाओ, मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत नहीं। पास जाकर सुबोध ने बड़े स्नेहपूर्ण स्वर में उससे कहा, तुम्हारे मन में आए तो गाली दो, मन में आए तो मुझे मारो, पर इस समय तुम संकट में हो, तुम्हारी गाड़ी फंसी हुई है और रात होने वाली है, इस समय मैं तुम्हारी कोई बात नहीं मान सकता। अवाक होकर दुर्जन सुबोध को देखता रह गया। उसके मुँह से कोई बोल न फूटा। सुबोध ने दुर्जन की गाड़ी से उसके बैल खोले और उसके स्थान पर अपने स्वस्थ और ताकतवर बैल जोत दिए। अपने बैलों को उसने ललकारा तो बैलों ने ज़ोर लगाकर गाड़ी को खींचकर कीचड़ से बाहर निकाल दिया। गाड़ी बाहर निकलते ही दुर्जन ने उसमें दोबारा अपने बैल जोते और गाड़ी लेकर अपने घर चला गया। पर अगले ही दिन से गाँव वाले यह देखकर चकित रह गए कि दुर्जन का दुष्ट स्वभाव समाप्त हो गया। अब वह सबसे नम्रता और प्रेम का व्यवहार करने लगा। सहसा हुए इस परिवर्तन का कारण जब लोगों ने उससे पूछा तो उसने हंसकर कहा, <laughs> सुबोध के उपकारी स्वभाव और निश्चल प्रेममय व्यवहार ने सचमुच क्रोधी और अहंकारी दुर्जन को मार डाला। मैं तो उसी दुर्जन का पुनर्जन्म हूँ।